इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं कि आईएसओ सर्टिफिकेशन आखिर होता क्या है, कितने टाइप के आईएसओ के सर्टिफिकेट वगैरह होते हैं, इसके बेनिफिट्स वगैरह आपको क्या मिलते हैं, किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, कैसे आप लोग खुद अप्लाई कर सकते हो, कितनी फीस लगने वाली, कितनी कॉस्ट लगने वाली, कितनी वैलिडिटी होती है, कैसे चेक करें कि ISO certificate ऑथेंटिकेट है कि नहीं है, ये सब कुछ जानने को मिलने वाला है आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। गाइस वीडियो को शुरू करने से बताना चाहूँगा, ISO certificate से रिलेटेड हम लोगों ने एक डेडिकेट यहाँ पे ऐप बना रखी है, जिसके लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहाँ पे दस हज़ार से भी ज़्यादा डाउनलोड है और 4.3 स्टार की रेटिंग है। अगर आपको अपने बिजनेस के लिए बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर ISO certificate की रिक्वायरमेंट है तो इस ऐप के थ्रू आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। गाइस पहले बात करते हैं कि ISO certificate आखिर होता क्या है। तो देखिए जो आईएसओ सर्टिफिकेशन होता है सिंपली बिजनेस को इशू होता है, जो किसी को भी ये बताता है कि ये जो धंधा है, ये जो बिजनेस है, बेसिकली एक स्टैंडर्ड प्रोसेस के ऊपर रन कर रहा है। मैं एग्जांपल देना चाहूँगा, जितने भी क्यूएसआर रेस्टोरेंट होते हैं, जैसे मान लीजिए डोमिनोज हो गया, मैकडोनल्ड्स हो गया, अगर आप इंडिया की किसी भी लोकेशन के ऊपर उनका पिज़्ज़ा बर्गर टेस्ट करते हैं तो सभी का टेस्ट आपको सेम मिलेगा। वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो अपने एक स्टैंडर्ड के साथ में चलते हैं, उनको पता है हमें इतनी क्वांटिटी के अंदर ये चीज़ यहाँ पे डालनी है, तभी जाके ये आउटपुट निकलने वाला है। तो गाइस इन्हीं सभी चीज़ों को लेकर जो आईएसओ ऑर्गेनाइजेशंस होती है वो quality, safety, efficiency of the product और सर्विस के बेस पे हर बिजनेस को एक सर्टिफिकेट यहाँ पे प्रोवाइड करती है, जिसको हम लोग ISO certificate बोलते हैं। साथ में गाइस अगर मैं सैंपल दिखाना चाहूँ तो आप मेरे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, इस टाइप का सर्टिफिकेट होता है। एक सर्टिफिकेट के नीचे आपको आईएफ लिखा हुआ मिलेगा और एक सर्टिफिकेट के नीचे आपको ऐसा कोई भी लोगो वगैरह नहीं मिलने वाला है। तो गाइस इन दोनों में डिफरेंस वगैरह क्या होता है वो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूं। अब गाइस अगर मैं बेनिफिट्स की बात करूं प्रैक्टिकली, तो देखिए पहली चीज तो ये ये ब्रांडिंग और कस्टमर सेटिस्फेक्शन में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। आप लोगों ने देखा होगा, आप भी अपने आसपास जब कोई भी कंप्यूटर कोर्सेज वगैरह करना जाते हैं, सब जगह लिखा होता है आईएसओ सर्टिफाइड, आईएसओ सर्टिफाइड। तो गाइस इससे क्या होता है, कस्टमर का जो ट्रस्ट लेवल है वो काफी ज्यादा इंक्रीज होता है। प्लस कहीं पे भी अगर आप मार्केटिंग कर रहे हो, ब्रांडिंग वगैरह कर रहे हो, तो वहां पे भी अगर आप बता रहे हो कि मैं एक आईएसओ सर्टिफाइड कंपनी हूं या मैं एक आईएसओ सर्टिफाइड बिजनेस हूं, तो लोग आपके ऊपर ज्यादा ट्रस्ट करते हैं। साथ में गाइस अगर आप इंडिया के अंदर, अक्रॉस द इंडिया या फिर पूरे वर्ल्ड के अंदर भी बिजनेस चला रहे हो, तो जो आईएसओ का सर्टिफिकेट होता है वो एक इंटरनेशनल एक्नॉलेजमेंट है। यानी कि चाहे आप इंडिया की बात कर लो, यूएस की बात कर लो, चाइना की बात कर लो, कहीं पे भी बात कर लो, सभी के जो रूल्स और रेगुलेशन होते हैं आईएसओ से रिलेटेड वो सब जगह यहाँ पे सेम है। तो आपको एक इंटरनेशनल रिकॉग्निशन यहाँ पे मिल जाता है। साथ में गाइस आप अपने बिजनेस के अंदर एसओपी वगैरह भी मेंटेन कर सकते हो। अगर आपने अपने बिजनेस के अंदर एक प्रॉपर स्टैंडर्ड मेंटेन कर रखा है, स्टैंडर्ड ऑफ प्रोसीजर मेंटेन कर रखा है, तो यहाँ पे आपको जो है हर तीन साल के अंदर एक ऑडिट करवानी पड़ती है जब भी आईएसओ को आपको रिन्यू करना है। तो उस रिन्यूअल को पास करने के लिए आप हमेशा ही अपने बिजनेस के अंदर एसओपी मेंटेन रखोगे। और गाइस गवर्नमेंट टेंडर्स की बात करूँ, वहां पे भी आपको ISO certificate चाहिए होता है। साथ में जो एम्प्लॉयज है वो भी खुश होते हैं जब उनके रिज्यूम के ऊपर किसी भी आईएसओ सर्टिफाइड कंपनी का नाम छप जाता है, और कस्टमर और बिजनेस दोनों यहाँ पे इससे बढ़ता है। अब गाइस बात करते हैं कि कितने टाइप के ISO certificate होते हैं। तो वैसे देखिए बहुत टाइप के ISO certificate होते हैं। सबसे जो मोस्ट पॉपुलर होता है वो होता है 9001, जिसको हम लोग क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम भी कहते हैं। फिर इसके आगे क्या वर्जन चल चलता है, जैसे कि 9001 2015 हो गया, इससे पहले 2008 चलता था। और गाइस इसके अलावा भी बहुत सारे ISO certificate होते हैं, जैसे अगर मैं फूड डिपार्टमेंट की बात करूँ, मतलब जो क्यूएसआर रेस्टोरेंट वगैरह हो गए तो उनके लिए बाईस हज़ार ISO हो गया। इसके अलावा मैं IT companies की बात करूँ तो उनके लिए सत्ताईस हज़ार एक हो गया। तो ऐसे काफ़ी सारे different different kind of the business के ISO certificate यहाँ पे होते हैं। ये गाइस जो सब बिजनेस के ऊपर एप्लीकेबल होता है और मैक्सिमम बिजनेस के पास में यही सर्टिफिकेट होता है, वो होता है 9001, जो कि क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम को यहाँ पे रेफर करता है। अब गाइस बात करते हैं कि क्या क्या भाई डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी अगर आपको अपना ISO certificate बनवाना है तो। तो देखिए पहली चीज आपके पास में एक लीगल एंटिटी सर्टिफिकेट होना चाहिए बिजनेस का, चाहे वो जीएसटी हो, एमएसएमई हो, कंपनी का कोई सर्टिफिकेट हो, कोई भी चल सकता है। साथ में अगर आपके पास में इनवॉइस वगैरह, बिल्स वगैरह है, वाउचर्स वगैरह है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में अगर आपकी कंपनी का या फर्म का लेटर हेड है तो वो भी बहुत अच्छी बात है। आपको एक पैन कार्ड भी चाहिए होगा अगर आपकी पार्टनरशिप प्राइवेट कंपनी अगर फर्म वगैरह है, वरना प्रोप्राइटर के इसमें आपका पर्सनल पैन कार्ड भी चल जाएगा। इसके अलावा कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो सिंपली आपके बिजनेस को रेफर करता हो, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स की बेसिकली ISO के अंदर रिक्वायरमेंट रहती है। अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको ISO certificate कैसे मिलेगा। तो देखिए पहले स्टेप में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको चूज करना पड़ेगा कि मुझे IAF ISO चाहिए या फिर नॉन IF चाहिए। देखो मैं सैंपल के साथ में यहाँ पे दिखाना चाहूंगा आप लोगों को। फॉर एन एग्जाम्पल आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, मेरे पास में ये दो ISO certificate है 9001 के। एक सर्टिफिकेट में कहीं आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक IF का लोगो मिल जाएगा और एक सर्टिफिकेट में अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऐसा IF का कोई भी यहाँ पे लोगो नहीं मिलने वाला है। तो गाइस ये एक सर्टिफिकेट के अंदर डिफरेंस होता है, एक होता है IF का सर्टिफिकेट, एक होता है नॉन IF का। तो गाइस IF certification क्या होता है, IF basically एक इंटरनेशनल जो है एक्रेडिटेशन फॉर्म है, मतलब आप कह सकते हैं संस्था है जो पूरी दुनिया के अंदर जितनी भी जो संस्था है जो IS, ISO certificate यहाँ पे इशू करती है IF base पे, उनको बेसिकली रेगुलेट करती है। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, जो अगर आप IF की डिमांड करते हैं तो उसकी कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा आती है compare to non IF, plus इसकी एक रेगुलर ऑडिट वगैरह भी होती है जब भी आपको रिन्यूअल करानी पड़ेगी। प्लस मेनली अगर आप कहीं पे गवर्नमेंट टेंडर के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो अल्टीमेटली आप कह सकते हैं आपको IF का ही सर्टिफिकेट यहाँ पे लेना पड़ेगा। वहीं पे गाइस अगर मैं नॉन IF की बात करूं तो देखिए मैंने जैसे एग्जांपल बताया था उसमें आपको IF का बेसिकली लोगो नहीं मिलने वाला है, लेकिन कुछ अच्छी यहाँ पे बॉडीज है पूरी दुनिया के अंदर, हमारे इंडिया के अंदर भी, जो बेसिकली सर्टिफिकेट वगैरह इशू करती है नॉन IF base पे। इसकी कॉस्ट जो है कंपेयर टू IF कम आती है और अगर आपको सिर्फ ब्रांडिंग करनी है, मार्केटिंग करनी है तो उस केस में ये वाले सर्टिफिकेट भी काफी ज्यादा काम करते हैं। तो गाइस एक सिंपली लाइन में अगर मैं कंक्लूजन देना चाहूँ, आप ये समझ लो जैसे कि हमारी एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी होती है और एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी होती है, लेकिन दोनों से ही आपको same kind of the degree मिलती है, लेकिन दोनों की वैल्यू अलग अलग होती है और जो कॉस्ट होता है वो भी यहाँ पे अलग अलग होता है। तो इसी तरह से यहाँ पे IF certificate और नॉन IF certificate यहाँ पे काम करता है। बाकी दोनों ही बहुत ज्यादा यहाँ पे हेल्पफुल है छोटे बिजनेस के लिए। जैसे आपने एक बार डिसाइड कर लिया कि हाँ मुझे IF का सर्टिफिकेट चाहिए या मुझे सिर्फ ब्रांडिंग के लिए नॉन IF का सर्टिफिकेट चाहिए, उसके बाद में गाइस गवर्नमेंट की कोई भी पर्टिकुलर यहाँ पे वेबसाइट नहीं है, सिंपली आपको एक एजेंसी को हायर करना पड़ता है और MyOnlineCA गाइस उसके अंदर लीडर है। हम लोगों ने एक डेडिकेट ऐप भी लॉन्च कर रखी है, प्लस गूगल के ऊपर आप हमारे रिव्यूज वगैरह चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक सभी की आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
जहां पे गाइस सिंगल क्लिक के ऊपर आपको जो है इंस्टेंटली IF और नॉन IF ISO दोनों की यहाँ पे सिंपली आपको कोड मिल जाएगी और एक डेडिकेट एक्सपर्ट के साथ में आप गेट इन टच हो सकते हैं। इसके साथ में गाइस अगर मैं एक जनरलाइज कॉस्ट और फीस की बात करूं तो देखिए जो नॉन IF certificate है मार्केट में इसकी जो रेंज है वो पंद्रह सौ रुपये से लेकर तीन से चार हज़ार रुपये के बीच में आपको जो है मिल जाता है। इसके अलावा अगर मैं IF certificate की बात करूँ तो थोड़ा सा महंगा पड़ता है, वो आपको तीन हज़ार रुपये से लेकर आठ आठ हज़ार रुपये तक की यहाँ पे कॉस्टिंग आती है और ये डिपेंड करेगा कि आपको nine thousand one quality management system वाला ISO certificate चाहिए या कोई और चाहिए, तो ये टोटली डिपेंड ये भी करता है कि कौन सा आपको ISO certificate चाहिए। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे सिंपली वैलिडिटी की बात करूं तो हर जो ISO certificate होता है वो तीन साल की यहाँ पे वैलिडिटी आती है साथ में। फॉर एन एग्जाम्पल आप स्क्रीन के सामने दे सकते हैं, यहाँ पे जैसे दो हज़ार तेईस के अंदर ये इनिशियली यहाँ पे जो है आ, हो रखा है, लॉन्च हो रखा है, इशू हो रखा है सर्टिफिकेट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो हज़ार छब्बीस के अंदर बेसिकली इसकी डेट ऑफ एक्सपायरी है और जो सर्वे डेट है वो भी यहाँ पे दे रखी है। तो गाइस नॉर्मली हर ISO certificate जो है यहाँ पे तीन साल के अंदर एक्सपायर हो जाता है। फिर उसके बाद में आप एक नॉमिनल कॉस्ट के ऊपर ऑडिट करवा के सिंपली अपना जो सर्टिफिकेट होगा उसको आप सिंपली रिन्यू करवा सकते हो। और गाइस इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि कैसे आपको वेरीफाई करना है कि मेरा जो ISO certificate है एकदम ओरिजिनल है कि नहीं है, उसकी ऑथेंटिकेशन कैसे आपको यहाँ पे पता चलेगी, तो देखिए जो भी सर्टिफिकेट होता है अगर आप बॉटम के अंदर जाते हैं सब सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा होता है, एक लिंक आपको प्रोवाइड की होती है कि जिसके थ्रू आप यहाँ पे अपना जो सर्टिफिकेट है उसकी वैलिडिटी वगैरह सब कुछ यहाँ पे ऑथेंटिसिटी सब कुछ यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल गाइस मैं इस वेबसाइट के ऊपर गया तो यहाँ पे क्लाइंट सर्च का ऑप्शन दिया होता है, मैंने सिंपली यहाँ पे कंपनी का नाम डाला, सर्टिफिकेट नंबर डाला। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं पूरी की पूरी कंपनी की यहाँ पे डिटेल्स खुल जाती है कि कब इस कंपनी को सर्टिफिकेट इशू हुआ है, कब इसकी ऑडिट वगैरह होने वाली है और लास्ट डेट वगैरह क्या है। तो गाइस अब आप लोगों को यहाँ पे आईएसओ सर्टिफिकेशन रिलेटेड सारी यहाँ पे आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको अपने बिजनेस के लिए यहाँ पे बहुत ही कम कॉस्ट के अंदर आईएसओ सर्टिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, एक बार हमारी ऐप को भी यहाँ पे जरूर एक्सप्लोर कीजिएगा। साथ में गाइस अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स वगैरह है तो कमेंट बॉक्स में भी यहाँ पे आप लोग छोड़ सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.